Sabarmati Online Classes में आप सभी का स्वागत है। तो इस वीडियो में हम समसामयिकी ghatnachakra drishti का कवर करने वाले हैं, जिसका पार्ट वन हम कंप्लीट कर चुके हैं। तो इस वीडियो में हम पार्ट टू को कवर करने वाले हैं। तो यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि 2024 के सभी competitive exams के लिए ये सीरीज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है और यहाँ पर हम केवल महत्वपूर्ण टॉपिक, जो महत्वपूर्ण पॉइंट आते हैं, उन्हीं को कवर करेंगे। तो जैसा कि पार्ट वन में हमने किया था कि जो हाईलाइट पॉइंट है केवल उन्हीं को कवर करने वाले हैं, तो यहाँ पर भी हम वही करेंगे जो हमारे पेपर की दृष्टि से इम्पॉर्टेंट यहाँ पर क्वेश्चन बन सकते हैं, उन टॉपिक को हम कवर करेंगे, उन पॉइंट को कवर करेंगे। तो फर्स्ट योजना यहाँ पर शुरू करते हैं, मेरी माटी मेरा देश। मेरी माटी मेरा देश क्या योजना है? तो आज़ादी का जो अमृत महोत्सव मनाया जा रहा है, इसके अंतर्गत उसका समापन कार्यक्रम है मेरी माटी मेरा देश। उसका क्या है? ये समापन कार्यक्रम है और इस अभियान को वीर वीरांगनाओं के लिए श्रद्धांजलि के तौर पर दिया जा रहा है, मेरी माटी मेरा देश, जिन्होंने देश के लिए सर्वोच्च बलिदान दिया है। और यहाँ पर इसकी टैगलाइन याद रखना है कि मेरी माटी मेरा देश जो कार्यक्रम है, अभियान है, इसका टैगलाइन है मिट्टी को नमन वीरों को वंदन। क्या है? मिट्टी को नमन वीरों को वंदन। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि भारत की स्वतंत्रता के 75 वर्ष पूर्ण होने के उपलक्ष्य में इसका आयोजन किया गया है और 100 वर्ष तक यानी कि 20 का जो 75 से 100 के बीच का जो 25 वर्ष का समय इसको अमृतकाल बोला गया है। तो इसमें यहाँ पर, यहाँ पर कार्यक्रम शुरू किया गया है अभियान मेरी माटी मेरा देश श्रद्धांजलि के लिए, जिसकी टैगलाइन है मिट्टी को नमन वीरों को वंदन। तो ये हमारी स्वतंत्रता दिवस का जो 75वां कार्यक्रम आयोजित किया गया है उसका समापन कार्यक्रम था। अब यहाँ पर नेक्स्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं, नमो भारत ट्रेन, जो कि भारत की पहली रैपिड रेल सेवा है, नमो भारत ट्रेन। तो नमो भारत के बारे में आपको याद रखना है कि नमो भारत क्या है, तो रैपिड रेल सेवा है। ये क्या है? रैपिड रेल सेवा है, क्षेत्रीय रैपिड ट्रांजिट प्रणाली पर आधारित है। किस पर आधारित है? क्षेत्रीय रैपिड ट्रांजिट प्रणाली पर आधारित है। रेल पर आधारित ये सिस्टम है। और नमो भारत ट्रेन के अंतर्गत जो मेट्रो ट्रेन है और नमो भारत ट्रेन जो रैपिड रेल है, इन दोनों में डिफरेंस क्या है? भाई रैपिड रेल लेके आए हैं तो रैपिड रेल और इसके पहले हम जानते हैं मेट्रो ट्रेन आ गई है, तो इन दोनों में डिफरेंस क्या है? तो रैपिड रेल और मेट्रो में ये डिफरेंस है कि जो रैपिड रेल है ना, पहली बात तो इसकी स्पीड बहुत ज़्यादा है, मेट्रो से भी ज़्यादा है, तीन गुनी अधिक स्पीड है इसकी मेट्रो से। और दूसरी बात यह है कि लंबी दूरी तक के लिए है, किसके लिए है? लंबी दूरी तक के लिए रैपिड रेल है। तो रैपिड रेल जो है ना, मेट्रो से भी आगे का एक कदम का है, आपको ये याद रखना है। अब यहाँ पर रैपिड रेल सेवा इसके बारे में याद रखते हैं तो राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र जो है इसके विभिन्न महानगरों को आपस में जोड़ने के लिए यहाँ पर गलियारे पास किए गए हैं। तो उसी के अंतर्गत आपको याद रखना है नमो भारत ट्रेन जो है ये भारत की पहली रैपिड रेल सेवा है, जिसकी जो स्पीड है ना वो मेट्रो से ज़्यादा है, मेट्रो से तीन गुना ज़्यादा है, ये याद रखना था।
नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है हमारा गांगेय डॉल्फिन, जो कि उत्तर प्रदेश का जलीय जीव है। तो गंगा में पाई जाने वाली जो डॉल्फिन है, इसको उत्तर प्रदेश का जलीय जीव घोषित किया गया है। क्या घोषित किया गया है? जलीय जीव। तो पहले यहाँ पर कुछ फैक्ट डॉल्फिन के बारे में जान लेते हैं कि जो गंगेय डॉल्फिन है ना, गंगेय डॉल्फिन जो उत्तर प्रदेश का जिसको जलीय जीव घोषित किया गया है, ये गंगेय डॉल्फिन, इसका वैज्ञानिक नाम है प्लेटनिस्टा गंगेटिका। क्या नाम है? प्लेटनिस्टा गंगेटिका इसका वैज्ञानिक नाम है। अब यहाँ पर बात करते हैं गंगेय डॉल्फिन की, तो गंगेय डॉल्फिन विश्व में मीठे पानी में पाई जाने वाली, कितने? मीठे पानी में पाई जाने वाली प्रजाति है। और अगर हम बात करें पूरे विश्व में मीठे पानी में पाई जाने वाली डॉल्फिन की, तो उनकी चार प्रजातियां मौजूद हैं। चार प्रजातियों में से मीठे पानी में पाई जाने वाली जो डॉल्फिन है उसमें से एक है गंगेय डॉल्फिन। अब तीन कौन सी है तो उनको भी देख लेते हैं। एक तो हमारा हो गया बैजी। कौन सी डॉल्फिन? बैजी डॉल्फिन, जो कि यांगत्जे नदी चीन में पाई जाती है, तो बैजी डॉल्फिन याद रखना है चीन की। और दूसरी आपको याद रखना है वुलन डॉल्फिन। कौन सी? वुलन डॉल्फिन, जो कि सिंधु नदी में पाई जाती है, तो वुलन डॉल्फिन आपको याद रख लेना है। और तीसरा हमारा है बोटो डॉल्फिन। बोटो डॉल्फिन जो कि अमेजन नदी में लैटिन अमेरिका में पाई जाती है। तो इस प्रकार से चार हो गई ना। पहली हमारी हो गई गंगेय डॉल्फिन, दूसरी हो गई बैजी डॉल्फिन, तीसरी हो गई वुलन डॉल्फिन और चौथी हमारी हो गई बोटो डॉल्फिन। तो इस प्रकार से चार यहाँ पर प्रजातियां होती हैं मीठे पानी की डॉल्फिन की। गंगेय डॉल्फिन उनमें से एक है जिसका वैज्ञानिक नाम है प्लेटनिस्टा गंगेटिका। अब यहाँ पर देख लेते हैं कि वर्ष 2006 में चीन की जो नदी थी वहाँ पर जो डॉल्फिन पाई जाती थी यांगत्जे नदी में जो बैजी डॉल्फिन पाई जाती थी वो विलुप्त घोषित कर दिया गया था। अब यहाँ पर आगे बात करते हैं गंगेय डॉल्फिन की, जिसको उत्तर प्रदेश का जलीय जीव घोषित किया गया है। तो गंगा नदी डॉल्फिन को गंगेय डॉल्फिन कहते हैं। इसी को हम लोग प्रायः टाइगर ऑफ द गंगा क्या बोलते हैं, टाइगर ऑफ द गंगा के नाम से जानते हैं। गंगेय डॉल्फिन की बात करें तो वास्तव में ये स्तनधारी कैसे होते हैं, अंधे होते हैं, ब्लाइंड होते हैं, लेकिन इसके बावजूद इसके बावजूद ये शिकार करते हैं, इनके अंदर उत्कृष्ट क्षमता होती है। वो किसके कारण होती है? अल्ट्रासोनिक ध्वनि तरंगों के कारण, क्योंकि इनके अंदर क्या होता है, अल्ट्रासोनिक साउंड वेव्स होते हैं, यानी कि अल्ट्रासोनिक ध्वनि तरंगें होती हैं, जिसके माध्यम से ये शिकार करने में सक्षम होते हैं। तो ये डाटा आपको गंगेय डॉल्फिन के बारे में क्लियर हो गया होगा। अब कुछ यहाँ पर फैक्ट देखते हैं। तो बात करें उत्तर प्रदेश की, तो उत्तर प्रदेश सरकार के वन विभाग द्वारा गंगेय डॉल्फिन को प्रदेश के जलीय जीव के रूप में मान्यता मिली है। अक्टूबर 2023 में इसको जलीय जीव उत्तर प्रदेश का बनाया गया। याद रखना, जलीय जीव और जलीय मछली में डिफरेंस है। उत्तर प्रदेश की जलीय मछली की बात करें ना तो वो है चितला। वो क्या है? चितला। लेकिन उत्तर प्रदेश का जलीय जीव, तो जलीय जीव हमारा हो जाता है गंगेय डॉल्फिन। वहीं उत्तर प्रदेश की राज्य मछली क्या होती है? राज्य मछली है यहाँ पर चितला। अब यहाँ पर केंद्र सरकार की बात करते हैं। हमने बात कर लिया कि भाई उत्तर प्रदेश का ये जलीय जीव है। केंद्र सरकार का क्या विचार है यहाँ पर गंगेय डॉल्फिन के बारे में? तो केंद्र सरकार ने मई 2010 में 2010 में गंगा नदी डॉल्फिन को राष्ट्रीय जलीय जीव क्या घोषित किया है? राष्ट्रीय जलीय जीव, यानी कि जो गंगेय डॉल्फिन है ये हमारी राष्ट्रीय जलीय जीव है और इसके साथ साथ अब ये उत्तर प्रदेश का जलीय जीव भी घोषित कर दिया गया है। तो ये डाटा आपको याद रखना है।
नेक्स्ट यहाँ पर आपको याद रखना है कि आईयूसीएन की जो रिपोर्ट आती है उसमें रेड सूची में रेड डाटा बुक जो आता है, लाल सूची वाला लिस्ट, उसमें गंगा डॉल्फिन को ना संकटग्रस्त की श्रेणी में वर्गीकृत किया गया है। तो IUCN International Union of Conservation for Nature and Natural Resources जो आईयूसीएन का फुल फॉर्म है, तो इसके अंतर्गत ये आपको ध्यान रखना है कि रेड डाटा लिस्ट में संकटग्रस्त में आती है गंगे डॉल्फिन। और गंगा नदी डॉल्फिन को वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972, वन्य जीव संरक्षण अधिनियम कब का है? 1972 के अनुसूची एक में इसको सूचीबद्ध किया गया है, ये याद रखना है। जब बात हमने की गंगे डॉल्फिन की, तो यहाँ पर एक मछली की बात कर लेते हैं जो कि है घोल मछली। कौन सी मछली? घोल मछली, जिसका आपने नाम सुना होगा गोल्ड फिश, इसी को बोलते हैं गोल्ड फिश यानी कि घोल मछली। तो गुजरात की राज्य मछली है घोल मछली। 21 नवंबर 2023 को विश्व मत्स्यिकी दिवस, उसके अवसर पर घोल मछली को यानी कि जो गोल्ड फिश है इसको गुजरात राज्य की मछली घोषित किया गया है। और यूपी की तो हमने बात ही कर ली कि यहाँ पर राज्य मछली क्या है, चितला है। अब यहाँ पर घोल मछली की विशेषता क्या है कि सबसे बड़ी मछलियों में से एक है ये, सबसे बड़ी मछलियों में भारत में पाई जाने वाली, ये भी ध्यान रखना है कि भारत में पाई जाने वाली सबसे बड़ी मछलियों में से एक है घोल मछली, जिसको गुजरात की राज्य मछली घोषित किया गया है, जिसको हम गोल्ड फिश के नाम से भी जानते हैं। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं कि क्या गंगा डॉल्फिन के लिए कोई अभ्यारण्य है, तो जी हाँ, विक्रमशिला गंगा डॉल्फिन अभ्यारण्य। कौन सा? विक्रमशिला गंगा डॉल्फिन अभ्यारण्य है बिहार के भागलपुर जिले में। तो बिहार के भागलपुर जिले में है विक्रमशिला गंगा डॉल्फिन अभ्यारण्य। तो ये भी आपको डाटा याद रखना है कि विक्रमशिला गंगा डॉल्फिन अभ्यारण्य कहाँ पर है, तो ये है बिहार के भागलपुर जिले में। अब ये फैक्ट आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है कि 5 अक्टूबर को 5 अक्टूबर को कौन सा दिवस मनाया जाता है, तो 5 अक्टूबर को मनाया जाता है राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस। तो 5 अक्टूबर को राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस के रूप में मनाया जाता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। और 15 अगस्त 2020 को स्वतंत्रता दिवस जो था उसके अवसर पे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने नदी और समुद्री दोनों डॉल्फिनों के संरक्षण को बढ़ावा देने के लिए एक प्रोजेक्ट डॉल्फिन नाम की योजना शुरू की है। प्रोजेक्ट डॉल्फिन आपको याद रखना है, 2020 प्रोजेक्ट डॉल्फिन जो कि नदी और समुद्री दोनों प्रकार के डॉल्फिनों के लिए है और 5 अक्टूबर को मनाया जाता है राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा समक्का सरक्का केंद्रीय जनजातीय विश्वविद्यालय। तो ये विश्वविद्यालय इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसके लिए 2023 विधेयक लाया गया, संविधान संशोधन किया गया, इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है समक्का सरक्का केंद्रीय जनजातीय विश्वविद्यालय, जो कहाँ के लिए है, जो कि हमारा है तेलंगाना के लिए। तो आपको याद रखना है कि ये विश्वविद्यालय कहाँ पर है, तेलंगाना के मुलुगु जिले में है। कहाँ पर है, तेलंगाना के मुलुगु जिले में है। तो यह इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि यहाँ पर एक मेला लगता है, तो मेले का नाम है समक्का सरक्का जठारा मेला। कौन सा मेला है, समक्का सरक्का जठारा मेला, जो कि भारत का ना दूसरा सबसे बड़ा मेला है। भाई पहला बड़ा मेला तो कुंभ मेला लगता है, उसके बाद भारत का दूसरा सबसे बड़ा मेला है समक्का सरक्का जठारा मेला, जो कि मेदराम जठारा के नाम से भी जाना जाता है। मेदराम जठारा मेला इसे भी कहा जाता है। और ये एशिया का सबसे बड़ा जनजातीय मेला है, ये भी आपको ध्यान रखना है कि एशिया का सबसे बड़ा जनजाति मेला है समक्का सरक्का जठारा मेला के नाम से इसको जाना जाता है। और ये जनजाति समुदाय कौन सा है जो इस मेले का आयोजन करता है, तो वो है कोया जनजाति तेलंगाना का। कौन सा? कोया जनजाति। और इस मेले की खासियत है कि द्विवार्षिक मेला है। ये कैसा है? द्विवार्षिक मेला है, हर दो वर्ष बाद लगता है तेलंगाना के मुलुगु जिले में। अब यहाँ पर बात करते हैं इसके बारे में कि समक्का सरक्का नाम कहाँ से आया, तो बारहवीं शताब्दी में, बारहवीं शताब्दी में काकतीय शासकों द्वारा सूखे की स्थिति के दौरान जनजाति लोगों पर कर यानी जो टैक्स है लगाए जाने के विरोध में इसका आयोजन किया था। समक्का सरक्का जठारा को तेलंगाना सरकार द्वारा राज्य उत्सव घोषित किया गया है। क्या घोषित किया गया है? राज्य उत्सव घोषित किया गया है। तो ये वहाँ की मेला देवी जिनका नाम था समक्का या सरलम्बा बोलते हैं उनको सरक्का, उनके सम्मान में इसको आयोजित किया जाता है। माँ बेटी की ये जोड़ी थी समक्का और सरक्का, तो उसके लिए यहाँ पर मनाया जाता है। काकतीय शासकों के द्वारा इसका आयोजन पहली बार किया गया था, तो ये फैक्ट आपको ध्यान रखना है। साथ ही इस विधेयक का उद्देश्य केंद्रीय विश्वविद्यालय अधिनियम 2009 में संशोधन करना है और इसी के आधार पर केंद्रीय विश्वविद्यालय विधेयक 2023 जो है वो पारित किया गया है। और ये विश्वविद्यालय कहाँ पर है? समक्का सरक्का तेलंगाना के मुलुगु जिले में स्थापित किया गया है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक हमारा है ट्रेवल फॉर लाइफ, यानी कि लाइफ जो यहाँ पर योजना शुरू किया गया है। लाइफ का फुल फॉर्म है लाइफ स्टाइल फॉर इन्वायरमेंट, तो यहाँ पर हो जाएगा लाइफ स्टाइल फॉर इन्वायरमेंट, यानी कि पर्यावरण के लिए जीवन शैली। सबसे पहले ये मिशन है लाइफ, इसके बारे में देखते हैं। तो मिशन लाइफ जो है भारत के नेतृत्व वाला एक वैश्विक जन आंदोलन है। लाइफ का तात्पर्य क्या है? पर्यावरण के लिए जीवन शैली, यानी कि लाइफ स्टाइल फॉर इन्वायरमेंट। इसको पहली बार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा जो कोप 26 आयोजित किया गया था ग्लासगो में। कोप 26 कब आयोजित किया गया था? ग्लासगो में आयोजित किया गया था 2021 के अंतर्गत कोप 26। तो इसमें प्रधानमंत्री जी के द्वारा एक मिशन लॉन्च किया गया था जिसका नाम था लाइफ, यानी कि लाइफ स्टाइल फॉर इन्वायरमेंट। इसके अंतर्गत क्या किया गया है? तो इसके अंतर्गत क्या किया गया है कि अपने जीवन शैली को पर्यावरण के अनुकूल बनाने की बात की गई है। एकता नगर गुजरात स्थित स्टैचू ऑफ यूनिटी से लाइफ जो मिशन है इसकी औपचारिक शुरुआत की गई है। तो आपको ये भी याद रखना है स्टैचू ऑफ यूनिटी कहाँ पर है? गुजरात में है। और साथ ही साथ ये भी याद रखना है कि भाई वर्ष 2028 तक भारत में न्यूनतम 80 परसेंट अस्सी परसेंट गांवों एवं शहरी निकायों को पर्यावरण अनुकूल बनाने का लक्ष्य रखा गया है। तो ये भी आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि मिशन लाइफ के अंतर्गत यहाँ पर पर्यावरण अनुकूल बनाने के लिए जो गाँव और शहरी निकायों का लक्ष्य रखा गया है वो कब तक के लिए है? तो वर्ष 2028 तक का ये लक्ष्य है, ये भी आपको याद रखना है। साथ ही इसके बारे में जो अन्य फैक्ट है वो ये है कि 27 सितंबर 2023 को, कब? 27 सितंबर 2023 को पर्यटन मंत्रालय और भारत सरकार ने विश्व पर्यटन दिवस, तो ये भी आपको ध्यान रखना है कि भाई विश्व पर्यटन दिवस, कि भाई विश्व पर्यटन दिवस मनाया जाता है 27 सितंबर को। तो विश्व पर्यटन दिवस के अवसर पर भारत मंडपम का आयोजन किया गया है और भारत मंडपम में ही जी ट्वेंटी का आयोजन भी किया गया था। और यहीं पर आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पर सरकार के द्वारा नेशनल क्रिएटर्स अवार्ड भी दिया गया है, तो जिसके अंदर लाइफ की बात की गई है, यानी कि लाइफ स्टाइल फॉर एनवायरनमेंट की बात की गई है। तो भारत मंडपम जो कि नई दिल्ली में है, इसमें ट्रेवल फॉर लाइफ कार्यक्रम को वैश्विक रूप से लॉन्च किया गया है। तो वैश्विक रूप से इसे कब लॉन्च किया गया है? 27 सितंबर 2023 को नई दिल्ली में स्थित भारत मंडपम में इसको लॉन्च किया गया है। अब इसके बारे में दो पॉइंट ये भी याद रखने हैं कि भाई ट्रेवल फॉर लाइफ कार्यक्रम के दो अलग अलग क्षेत्र हैं। पहला तो इसमें यह है कि स्वच्छता के लिए हमने लाइफ शुरू किया है, किसके लिए? स्वच्छता के लिए लाइफ स्टाइल फॉर एनवायरनमेंट है। और दूसरा ग्रामीण पर्यटन के लिए भी कि भाई हमारे जो ग्रामीण क्षेत्र हैं यहाँ पर पर्यटन को बढ़ावा दिया जाए, तो इन दोनों यहाँ पर टॉपिक पर इस पर ध्यान दिया गया है। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा एकात्मक की मूर्ति। तो एकात्मकता की मूर्ति जो है ये शंकराचार्य जी की मूर्ति है, एकात्मकता की मूर्ति, जिसका यहाँ पर अनावरण किया गया है मध्य प्रदेश में। तो एकात्मकता की मूर्ति का आपको याद रखना है, शंकराचार्य नाम आएगा। और ये शंकराचार्य जी अद्वैतवाद के समर्थक थे। किसके थे? अद्वैतवाद के। मध्य प्रदेश में यहाँ पर शुरू किया गया, इसका अनावरण किया गया है स्टैचू ऑफ ओननेस का। इस मूर्ति का अनावरण कहाँ किया गया? ओंकारेश्वर में। मध्य प्रदेश के ओंकारेश्वर में इसका अनावरण किया गया है। किसका? एकात्मकता की मूर्ति जो कि शंकराचार्य जी की है। अब यहाँ पर कुछ और इम्पोर्टेंट फैक्ट देखते हैं जो कि मध्य प्रदेश के खंडवा जिले की पुनासा तहसील के अंतर्गत ओंकारेश्वर में एक पर्वत है जिसका नाम है मंधाता पर्वत। वहाँ पर इनकी प्रतिमा स्थापित की गई है और इस प्रतिमा की ऊंचाई है 108 फीट। कितनी है? 108 फीट इसकी ऊंचाई है और चलने की मुद्रा में है। कौन सी धातु से निर्मित है एकात्मकता की मूर्ति? कांस्य धातु से निर्मित है। और इस प्रतिमा का वैचारिक स्केच बनाया था वासुदेव कामत ने। इसी स्केच के आधार पर ही सोलापुर महाराष्ट्र में, कहाँ पर? सोलापुर महाराष्ट्र में कुशल मूर्तिकार जिनका नाम है भगवान रामपुरे ने एकात्मकता की मूर्ति का निर्माण किया है। तो एकात्मकता की मूर्ति का निर्माण किसने किया है? भगवान रामपुरे ने किया है। अब यहाँ पर कुछ अन्य इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं जो कि यहाँ पर स्टैचू है। तो सबसे पहले भारत में स्थापित अन्य प्रमुख मूर्तियां देखते हैं जिसमें स्टैचू ऑफ यूनिटी आती है जो कि सबसे बड़ी प्रतिमा है, गुजरात में है, सरदार वल्लभ भाई पटेल जी की है। तो ये भी आपको याद रखना है। स्टैचू ऑफ यूनिटी कहाँ पर है? गुजरात में है। त्रिवल्लुवर प्रतिमा कहाँ पर है? तो त्रिवल्लुवर प्रतिमा तमिलनाडु में है। गोमटेश्वर प्रतिमा कहाँ पर है? तो गोमतेश्वर प्रतिमा कर्नाटक में है। हनुमान मूर्ति की बात करें तो हनुमान मूर्ति नई दिल्ली में है। भगवान मुरुगन प्रतिमा कहाँ पर है? तो भगवान मुरुगन प्रतिमा हमारा तमिलनाडु में है। और इसी के साथ में मुरुदेश्वर की भगवान शिव की जो प्रतिमा है वो कहाँ पर है? तो वो है कर्नाटक में।
अब यहाँ पर बात कर लेते हैं स्टैचू ऑफ इक्वालिटी की वर्ल्ड से रिलेटेड। तो स्टैचू ऑफ इक्वालिटी की बात करें तो मेरीलैंड अमेरिका में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी की 19 फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया गया है, जिसको स्टैचू ऑफ इक्वालिटी बोला गया है मेरीलैंड अमेरिका में, ये भी याद रखना है। वहीं हम भारत की बात करें तो भारत में हैदराबाद में स्थित डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी की विश्व की सबसे ऊंची प्रतिमा की प्रतिकृति है। वहीं अगर हम बात करें कि भारत के गुजरात में, भारत के गुजरात में विश्व की सबसे ऊंची प्रतिमा, तो पूरे विश्व की सबसे ऊंची प्रतिमा कौन सी है? तो 182 मीटर है स्टैचू ऑफ यूनिटी, जिसको राम सुतार ने बनाया है। और ये किसकी प्रतिमा है? सरदार वल्लभ भाई पटेल जी की है। तो पूरे विश्व में सबसे ऊंची प्रतिमा है स्टैचू ऑफ यूनिटी। ये भी फैक्ट आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। इसके आगे का जो पार्ट है इसे हम पार्ट थर्ड में कवर करेंगे। Thank you.